हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो दोस्तों, आज आपके साथ बहुत ही उपयोगी वीडियो शेयर करने वाली हूँ। सर्दियों में अगर आप इन सभी फूड को खाएंगे तो आपके शरीर को भरपूर एनर्जी मिलेगी, सर्दी जुकाम से आप बचे रहेंगे, आपके शरीर को गर्माहट देगा और आपको ठंड से बचाएगा। तो चलिए देखते हैं। दूध। दूध में प्रोटीन और विटामिन होता है। हर रोज़ अगर आप एक ग्लास दूध पीते हैं तो आपके शरीर को एनर्जी मिलेगी। और अगर आपको सर्दी जुकाम से राहत पाना है तो दूध में हल्दी डालकर हल्दी वाला दूध पिए, इससे आपको सर्दी जुकाम से आराम मिलेगा। घी। घी में विटामिन पाया जाता है। ये विटामिन स्किन को हेल्दी बनाए रखता है, तो आपको घी खाना चाहिए। आप जब पूरी या पराठा बना रहे हैं तो घी डालकर बनाएं और फिर खाएं। घी खाने से हड्डी मजबूत होता है, तो आपको घी का सेवन ज़रूर करना चाहिए। शहद। शहद का उपयोग करना सर्दियों में बहुत ही फायदेमंद होता है। आप शहद का सेवन करें। शहद पोषक तत्वों से भरपूर होता है। शहद हमारे शरीर को ऊर्जा देता है। इसके अलावा शहद इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है। अगर आपको गले में खराश हो रही है तो आप एक चम्मच शहद खाएं, इससे आपको गले में खराश से अच्छी खासी आराम मिलेगी। च्यवनप्राश। च्यवनप्राश में विटामिन पाया जाता है। च्यवनप्राश हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। सर्दियों में रोज़ाना एक चम्मच च्यवनप्राश खाना चाहिए। इसे आप सुबह के समय में खाएं। च्यवनप्राश शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाता है, चेहरे पर निखार आता है। ठंड में च्यवनप्राश खाने से सर्दी जुकाम से आप बचे रहते हैं। मखाने। मखाने में प्रोटीन पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। मखाने खाने से आपके शरीर को एनर्जी मिलती है। मखाने को आप चाहें तो घी या तेल में भून कर खा सकते हैं। मखाने का खीर बनाकर भी खाएं। अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो मखाने खाने से वज़न कंट्रोल में आ जाएगा। मखाने खाने से हमारे शरीर की हड्डी मजबूत होती है। दोस्तों, उम्मीद है आपको यह वीडियो उपयोगी लगी हो। वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दे ताकि हमारी सभी वीडियो आपको आसानी से मिलती रहे। Thank you.